नमस्कार, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में। और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरिकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं एक से लेकर नौ मूलांक तक की कि आज हमें क्या करना चाहिए और आज हमें क्या करने से बचना चाहिए, जिससे कि आज का जो दिन है या आज किसी प्रकार के हर्डल अगर चैलेंजेस हैं तो हम कैसे इजीली उसे ओवरकम कर सकते हैं। यदि आपको नहीं पता कि कौन सी है आपकी रीडिंग या कौन सा है आपका मूलांक, तो एक उदाहरण देकर बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो एक और एक को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 2, तो 2 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 6 january 2024। आज की जो तारीख है नंबर 6, जिसके स्वामी है शुक्र। तो आज क्या इम्पैक्ट होगा एक से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, आइए हम जानते हैं। लेकिन पिछले कुछ एपिसोड से मैं निरंतर आपसे बात कर रही हूँ रुद्राक्ष के बारे में, और आज हम बात करेंगे कि रुद्राक्ष पहनने के क्या नियम हैं। अब यहाँ एक बात को समझना बहुत जरूरी है कि आप किस पंथ से हैं। क्या आप केवल एक गृहस्थ हैं या आप एक साधक हैं जो रुद्राक्ष धारण करना चाहते हैं? और अगर साधक भी हैं तो किस मार्ग के साधक हैं? क्या आप वैष्णव हैं या आप जो है शाक्य हैं या आप शैव संप्रदाय से हैं, आप वामाचारी हैं, दक्षिणाचारी हैं, कौलाचारी हैं? तो इन सभी पर निर्भर करेगा नियम कि रुद्राक्ष पहनने के नियम क्या हैं। हम अगर सार्वजनिक साधारण तौर पे बात करते हैं कि अगर एक गृहस्थ केवल रुद्राक्ष को धारण करता है तो कई प्रकार के नियम जो है विधान दिया गया है। क्या कहा गया है कि रुद्राक्ष को जो है अगर आप कई चीज़ों की पालना नहीं कर सकते हैं, नियमों की पालना नहीं कर सकते हैं, तो आप क्या करें, मंदिर में उसे स्थापित कर दें, रोज पूजन करें, तो उसका जो प्रभाव है वो भी सभी लोगों पर पड़ता है। लेकिन जो नियम बताए गए हैं, यहाँ मैं फिर से बात कर रही हूँ कि आप किस साधना मार्ग से हैं, इस पर निर्भर करता है कि नियम कैसे होंगे। क्योंकि जो कौलाचारी हैं, वामाचारी हैं, उनके लिए तो ऐसी कुछ पदार्थों का जो सेवन है वो बिल्कुल भी निषेध नहीं बताया गया है। और ऐसे में जो, जो शाक्य संप्रदाय से हैं या जो शैव संप्रदाय से हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा नियम में नहीं बांधा गया है, क्योंकि वो, अ, कई ऐसे, अ, पदार्थ हैं जिनका सेवन उन्हें करना पड़ता है अपने साधना काल में या अपनी क्रियाओं में, और वो रुद्राक्ष भी धारण करते हैं। लेकिन अगर मैं सात्विक मार्ग की बात करती हूँ तो वहाँ पर रुद्राक्ष को तो बहुत ज़्यादा विशेष महत्व दिया गया। आप तो जानते हैं कि जो भगवान हमारे महादेव हैं उनके 5 स्वरूप हैं, तो पांचों स्वरूप में से जो एकदम सात्विक स्वरूप की अगर मैं बात करती हूँ, वहाँ पर अगर हम गृहस्थों के लिए बात करते हैं तो आप जब कोशिश करें कि रात्रि में रुद्राक्ष को उतार के आप या तो मंदिर में रख दें, या फिर आप अगर भगवत ध्यान करते हुए सोते हैं तो अपने तकिए के नीचे आप उसे रख सकते हैं और सुबह उठ के सबसे पहले उसे आप धारण कर लें।
दूसरा कि जब भी आप किसी ऐसे जगह पर जाते हैं जो कि अशुद्ध मानी जाती है, मैं फिर यहाँ पर कहूँगी कि जो अन्य साधना है, अन्य साधना के जो मार्ग हैं, वहाँ पर कोई भी चीज़ अशुद्ध नहीं है, लेकिन गृहस्थों के लिए जो अशुद्धि के कुछ कार्य बताए गए हैं या ऐसे कुछ दिन बताए गए हैं जहां पर कि दोष रहता है, पूजा इत्यादि नहीं की जाती है, तो ऐसे समय में रुद्राक्ष को आपको उतार देना चाहिए, मंदिर में रख देना चाहिए। इसके अलावा भी कहा गया है कि जब आप शौच के लिए जाते हैं, स्नान के लिए जाते हैं, तो उस समय भी आपको जो रुद्राक्ष को खोलकर मंदिर में रख देना चाहिए। और रुद्राक्ष को पहनने के बाद जो साधारण गृहस्थ हैं वो मदिरा का या मांस का भक्षण नहीं कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे नियम यहाँ पर दिए गए हैं। अगर आप किसी नियम की पालना नहीं कर सकते और आप रुद्राक्ष के समक्ष साथ में रहना चाहते हैं तो आप क्या करें, उसे अपने मंदिर में रखें या फिर आप किसी ऐसी पूजा पद्धति में अपने आप को जोड़ें जहां पर कि इसे निषेध नहीं माना जाता है। तो कुल मिला के जो नियम बनाए गए हैं वो नियम भी अलग-अलग पंथ के अनुसार ही कार्य करते हैं। तो आइए बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मूलांक एक के लिए आज यानी कि 6 जनवरी 2024 का दिन कैसा गुजरने वाला है, हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, लेडी का कार्ड है, पेंटाग्राम बना दिखाई दे रहा है, तो सीधी सी बात है वित्तीय संबंधी मामलों में आज आपको लाभ होने वाला है। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि एक महिला के द्वारा भी आपको फुल सपोर्ट प्राप्त होगा, आपको आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज प्राप्त होंगी महिला पक्ष से। तो कहीं ना कहीं जो आपको महिलाओं का सम्मान तो वैसे करना ही चाहिए, जनरली भी करना चाहिए, लेकिन आज के दिन आपको विशेष जो है लाभ होता दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ आपसे ये भी कहा जा रहा है कि जो आपने मेहनत की, हो सकता है कि आपने किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम किया हो जो कि आपको लगा हो कि नहीं आगे नहीं बढ़ रहा है और कहीं स्टॉप हो गया हो, तो वो भी आज के दिन जो है वो आगे बढ़ सकता है। एक महिला आपको सपोर्ट कर सकती है आगे बढ़ाने के लिए। तो कुल मिला के जो आज का दिन है वो ग्रोथ का है, आज का जो दिन है वो आगे बढ़ने का है और अपनी ग्रोथ को एंजॉय करने का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज यानी कि 6 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, लेडी का कार्ड है, फिर से जो कार्ड है वो रिपीट हुआ है। और मूलांक दो के जातकों से भी कहा जा रहा है कि आपकी जो नेटवर्क है वहां पर महिलाओं की जो संख्या है वो बढ़ेगी, महिला पक्ष से आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। अगर मैं बात करती हूँ फाइनेंशियल स्तर पे, तो बिल्कुल आपको फाइनेंशियली ग्रोथ मिलेगी, फाइनेंशियल लाभ आपको प्राप्त होगा। साथ ही साथ अगर मूलांक दो के जातक अगर भगवती माँ के उपासक हैं तो आज माँ की कृपा दया दृष्टि से कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज भी आपको प्राप्त हो सकती हैं जहां पर आप आगे बढ़ेंगे अपने करियर के मामले में। आज जो ये कार्ड निकला है ये कंप्लीटली आपके करियर को लेकर, वेल्थ को लेकर निकला है। तो कुल मिला के आज का दिन जो है इन सभी चीजों के पक्ष का है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी कि 6 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, मेडिसिन मदर का कार्ड है। आज के दिन आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो एनर्जीज हैं वो बहुत ज़्यादा जो हैं वो मदर एनर्जी की तरफ अट्रैक्टेड हैं। आज के दिन अपनी माता जी का आशीर्वाद लेकर आप अपने कार्य में आप आगे बढ़ें। आपको ये भी कहा जा रहा है कि आज आपकी जो इंट्यूशन पावर है वो बहुत अच्छी रहने वाली है। आप अपने कार्य क्षेत्र में कोई डिसीजन लेने से पहले या फिर किसी व्यक्ति से कोई कमिटमेंट करने से पहले, आप अपने बिजनेस में आगे बढ़ने से पहले कहीं ना कहीं आपको जो एक कहते हैं ना, एक अंतरात्मा की आवाज़ आती है कि हाँ हाँ आप आगे बढ़ो, और आप बहुत स्ट्रांगली आगे बढ़ते हो, तो वो चीज़ आपके साथ होगी। लेकिन अगर आपको ये इंट्यूशन आती है कि नहीं नहीं ये व्यक्ति दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है, मीठी मीठी बातें कर रहा है, बट आपको इसकी तरफ ध्यान नहीं देना है, तो उस वक्त भी आपको अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना ज़रूरी है, चाहे कितना ही बड़ा नुकसान लग रहा हो। क्यों? क्योंकि आज के दिन जो आपको इंट्यूशन आपको मिलने वाली है ना, वो कहीं ना कहीं आपकी जो डिवाइन मदर एनर्जी है, जिसे हम भगवती की ऊर्जा कहते हैं, हम ब्रह्मांड की प्रकृति की ऊर्जा कहते हैं, वहां से कनेक्टेड होने वाली है। तो आज का आपका डिवाइन कनेक्शन बहुत अच्छा है। तो ऐसे मोमेंट पर जो सही निर्णय लेने के लिए ना आपको दूसरों पर आज आश्रित नहीं रहना चाहिए, बल्कि अगर आप कंफ्यूजन की स्थिति में भी हैं तो अपने मंदिर में बैठें या किसी ऐसी शांत जगह बैठें और वहां पर थोड़ा ब्रीदिंग पर ध्यान दें, ब्रीदिंग पर फोकस करें, और जब आप पूरी तरह से अपने आप को शांत और शून्यता के भाव में लेकर आएं तब जाके कोई निर्णय लें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज यानी कि 6 जनवरी 2024 को हमें क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है, हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है, देखिए आज के दिन की जो एनर्जीज है ना वो मदर एनर्जीज बहुत स्ट्रांग आ रही हैं और आपको क्लियर कहा जा रहा है क्योंकि आज शुक्र का दिन हमने बताया है, नंबर छः जो है आज के दिन का जो मूलांक है उसके स्वामी शुक्र हैं, तो आज कहीं ना कहीं माता लक्ष्मी की जो कृपा है, भगवती की कृपा जो है वो आज सभी मूलांक के जातकों पर जो है बनी हुई विशेष। तो आज मूलांक चार के जातकों से कहा जा रहा है कि जो आज का दिन है ना वो पावर बनाने का है, सामाजिक रूप से लोगों के बीच में अपनी प्रतिष्ठा को कायम करने का है। तो आज आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी प्राप्त होगी जहां पर कि आप अपनी सफलता को लोगों के समक्ष रखने में, सामाजिक तौर पे अपने दबदबा को बढ़ाने में कोई ऐसा कार्य आपको करने को मिल सकता है जहां पर लोग आपको अप्रिशिएट करें। लोगों का आपको देखने का नजरिया जो है वो आज थोड़ा बदलने वाला है और लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे बहुत ही पॉजिटिवली कि आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं और आपसे इंस्पायर होंगे। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती और साथ ही साथ हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 6 जनवरी 2024 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है मून का कार्ड है। आज आपको कहा जा रहा है कि आज आपकी इंट्यूशन पावर्स बहुत अच्छी हैं। आज के दिन अगर आपको कोई थॉट आता है या कोई आइडिया आपके भीतर जनरेट होता है तो आपको उसको तुरंत लिख लेना चाहिए। हो सकता है कि स्वप्न के माध्यम से भी आपको कुछ विजन दिखाने की कोशिश की जा रही हो जो कि आपके भविष्य में क्या होने जा रहा है या आपको क्या कदम उठाना है उसकी तरफ एक संकेत हो सकता है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आज ब्रह्मांड आपसे कनेक्ट होगा आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं प्रश्न के उत्तर के लिए, तो ओवरऑल आपकी जिंदगी में जो भी कुछ चल रहा है जिसके लिए आप कंसर्न है, हो सकता है वो कोई रिलेशनशिप का इशू हो, हो सकता है वो स्वास्थ्य से संबंधित हो, धन से संबंधित हो, अपने करियर से संबंधित हो, जो भी विषय आपके जहन में चल रहा है, आज का जो दिन है ना, आपको उस सिचुएशन को ओवरकम करने के लिए बहुत सारे संकेत मिलेंगे। किसी भी बात को किसी व्यक्ति से बातचीत के दौरान भी हो सकता है कि आपको आइडियाज मिल जाएं, सुझाव मिल जाएं, आपको आगे बढ़ने का जो है मौका मिल जाए, आपको ये पता चल जाए कि क्या कार्य करके जो है आप इस प्रॉब्लम को, इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं। तो कुल मिला के आज का दिन जो है इसमें गौर करने की ज़रूरत है, अच्छा श्रोता बनने की ज़रूरत है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं एंजल एंसेस्टर्स के माध्यम से। 6 जनवरी 2024 के लिए आज की तारीख भी है नंबर 6 और मूलांक 6 की हम बात कर रहे हैं। दो कार्ड्स निकले हैं, पहला है शामिन और दूसरा है डायरेक्शन गार्डियन। आपको कहा जा रहा है कि सबसे पहले ना आपको भरोसा रखने की जरूरत है आज खुद पर, अपने टैलेंट पर भरोसा रखें। आपने जो आइडिया तैयार किए हैं, जिस भी विषय पे आप काम कर रहे हैं, अपने कार्य पर भरोसा रखें और उसके बाद कोई भी आप निर्णय लें। हड़बड़ा के या दूसरों के कहने पर कोई कार्य आपको आज नहीं करना है। वही कार्य, वही कमिटमेंट दें जिन्हें कि आप पूरा कर सकते हैं। और चूंकि देखिए शैमन का कार्ड आया ना, तो शैमन का कार्ड ये कहता है कि आप अकेले नहीं हैं, ब्रह्मांड की दिव्य शक्तियां आपका साथ दे रही हैं, आपको सपोर्ट कर रही हैं। कभी-कभी हमें लगता है कि हम अकेले पड़ गए हैं, बट वास्तविकता में हम, हमारे जो इष्ट होते हैं, हमारे जो देवी देवता जिनकी हम उपासना करते हैं, वो सूक्ष्म तरह से हमारे साथ होते हैं, हमें सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो ठीक वही चीज़ आज आपके साथ दिखाई दे रही है। तो खुद पर भी भरोसा रखें, परमात्मा पर भरोसा रखें और उसके बाद अपने मार्ग को चुनें, सफलता जरूर मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी कि 6 जनवरी 2024 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है ऑरिकल का कार्ड है, किसी प्रकार की जल्दबाजी आप आज ना करें, किसी प्रकार की हड़बड़ी ना दिखाएं किसी भी कार्य को करने में। कहीं इन्वेस्टमेंट करना है, किसी व्यक्ति के साथ जुड़ना है काम के लिए, किसी कंपनी को ज्वाइन करना है, किसी जगह पर आपको कोई भी कार्य जहां पर कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर आ रही है, किसी भी प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कहीं वो पैसे से संबंधित है, उधार लेना है या देना है, कुछ भी ऐसा जो कार्य है ना, या किसी और व्यक्ति को उधार दिलाना है, ये कार्य आज मत करें, बिल्कुल भी ऐसा काम ना करें। बिल्कुल भी इमोशनल फूल आज के दिन आप ना बने, बल्कि जो भी कोई कार्य करने जा रहे हैं उसके अंदर सोच समझ के कागज को पूरी तरह से पढ़ें, आप व्यक्ति के बारे में पूरा निरीक्षण करें, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 6 जनवरी 2024 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, ब्रोकन एरो का कार्ड है, कहा जा रहा है कि ईगो से बचें और शांति बनाए रखें। आसपास कलह का वातावरण बन सकता है, उसमें शामिल ना हो, दूर रहें। किसी भी प्रकार की सेंसिटिव सिचुएशन से आज आपको बच के रहना है। अगर कहीं आपस में लोगों में वाद विवाद हो रहा है तो बीच में सलाह देने के लिए नहीं पहुंचना, अवॉइड करना है। किसी प्रकार की हार्श सिचुएशन या केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट से आपको आज अपनी सुरक्षा करना जरूरी है। अब यहाँ पर हार्श सिचुएशन या केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट से अर्थ होता है कोई भी ऐसी चीज जो आपके लिए ठीक नहीं है, तो आज आपको अवॉइड करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी कि 6 जनवरी 2024 को वो क्या गाइड कर रही हैं। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है, हर्मिट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है बहुत काम आपने कर लिया, थोड़ा सा आज रेस्ट भी करना जरूरी है। आज आपको कहा जा रहा है कि आप आज रेस्ट मोड में रहें, सेल्फ लव पर काम करें, अपना ख्याल रखें, जो भी कोई कार्य महत्वपूर्ण है उसे निपटा के कुछ समय अपने आप को, अपने परिवार को जरूर दें। आज आपको डिवाइन ये बार-बार आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भौतिक दुनिया में जो कार्य आप कर रहे हैं, जो रैट रेस में आप दौड़ रहे हैं, उससे थोड़ा सा आपको रुकना और विश्राम करना आज आवश्यक है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।